लिमिटिंग रिएजेंट एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, some basic concept of chemistry का, ठीक है। चलिए लिमिटिंग रिएजेंट, ओके, शॉर्ट में इसको एल आर कहते हैं, लिमिटिंग रिएजेंट एल आर। शुरुआत करते हैं, सबसे पहले इसको डिफाइन करेंगे क्या होता है लिमिटिंग रिएजेंट, पहले डेफिनेशन लिखेंगे, इसके बाद थोड़ा सा मैं समझा दूंगा, बहुत आसान है, आसानी से समझ जाएंगे। और मैं हूं Dr. Vinay Singh और आपका प्यारा सा चैनल Chemistry Shriman। कैसे डिफाइन करते हैं बच्चों लिमिटिंग रिएजेंट को, ये ध्यान से सुनिएगा। लिमिटिंग रिएजेंट का मतलब ये है कि the reactant, the reactant that is entirely, entirely consumed, entirely consumed when a reaction, when a reaction goes to complete या goes to completion। अगर एक रिएक्शन कंप्लीट हो रहा हो, उसमें एक रिएक्टेंट, जो एक रिएक्टेंट होगा वो कंप्लीटली इंटायरली कंज्यूम्ड हो जाए, ख़त्म हो जाए एकदम, उसका कुछ भी पार्ट बचे ना, ऐसे रिएक्टेंट को completion is called as that entire called as limiting reagent. उस रिएजेंट को, उस रिएक्टेंट को लिमिटिंग रिएजेंट कहेंगे बच्चों, ये याद रखिएगा, बस लिमिटिंग रिएजेंट कहेंगे उसको, एल आर। समझ गए? कोई रिएक्शन अगर हो रहा हो तो उसमें दो रिएक्टेंट मिनिमम तो होने चाहिए। अच्छा, एक रिएक्टेंट अगर होगा तो नहीं होगा, उसमें लिमिटिंग रिएजेंट नहीं लेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। अगर दो रिएक्टेंट हैं तो एक रिएक्टेंट हो सकता हो कि जल्दी कंज्यूम हो जाए, पूरा कंज्यूम हो जाए, ख़त्म हो जाए, पहले ही ख़त्म हो जाए। तो जब पहले ख़त्म हो जाएगा, इंटायरली कंज्यूम्ड हो जाएगा, उस रिएक्टेंट को हम कहते हैं लिमिटिंग रिएजेंट। क्लियर? चलिए, अब जो दूसरा पार्ट है, जो दूसरा रिएक्टेंट है, वो तो बचा रह जाएगा, तो उसको हम क्या कहते हैं, Excess Reagent. ऐसे लिखेंगे, the other reactant, the other reactant remains, remains unreacted, unreacted is called as, is called as excess reagent. बस ये समझना है, is called as excess reagent. Short में इसको एस ई आर लिख देंगे, ठीक है। ये अपने समझने के लिए, कोई बहुत ऑथेंटिक प्रेजेंटेशन नहीं है, बुक वगैरह में नहीं मिलेगा, तो ई आर कह देंगे। क्लियर? समझते हैं एक इक्वेशन से। पहले एक पॉइंट और लिखते हैं, उसको ई आर कहेंगे, Excess Reagent.
किसी भी रिएक्शन में जो प्रोडक्ट बनेगा वो कितना बनेगा, उस प्रोडक्ट का अमाउंट हमेशा लिमिटिंग रिएजेंट से डिसाइड होगा। ये ध्यान समझना। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि दो रिएक्टेंट हैं, रिएक्ट करके प्रोडक्ट बनाएंगे, एक रिएक्टेंट जल्दी कंज्यूम हो गया, एक रिएक्टेंट बचा रह गया, तो जो जल्दी कंज्यूम हो गया, जो ख़त्म हो गया, वही तो डिसाइड करेगा कितना प्रोडक्ट बनेगा। ये बात ध्यान रखिएगा। तो मैं एक पॉइंट लिख रहा हूँ, the amount of, the amount of product form will be decided by, will be decided by limiting reagent. ये याद रखिएगा, कितना लिमिटिंग रिएजेंट, कितना प्रोडक्ट बनेगा वो लिमिटिंग रिएजेंट बताएगा कि कितना प्रोडक्ट बनेगा। वो हम लोग देखेंगे जब न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो उधर आगे चल के देखेंगे क्या होगा। ठीक है, इतना अपन तीन पॉइंट याद रखना है। सबसे पहली बात यह है कि reactant that is entirely consumed when a reaction goes to completion is called as limiting reagent. ऐसा रिएक्टेंट जो जल्दी खत्म हो जाता है, जल्दी कंज्यूम हो जाता है, रिएक्शन कंप्लीट होने पर पहले कंज्यूम हो जाता है, उसको हम कहते हैं लिमिटिंग रिएजेंट। और दूसरा रिएक्टेंट जो अनरिएक्टेड है उसको हम Excess Reagent कहेंगे। और अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट जो बनेगा वो लिमिटिंग रिएजेंट डिसाइड करेगा कि कितना अमाउंट प्रोडक्ट बन रहा है। क्लियर? चलो ये क्लियर हो गया। अब अपन देखते हैं, एक एग्जाम्पल से समझते हैं इसको। जैसे मान लो A plus B give rise to C, एक हाइपोथेटिकल रिएक्शन है। One A one B give rise to one C, ये वन क्या है? वन वन वन, ये क्या है? इसको हम कहते हैं stoichiometric coefficient, stoichiometric, stoichiometric coefficient, coefficient, ये स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है। इस एक बैलेंस इक्वेशन को ध्यान से देखो बच्चों, बस बस यहां आप समझ गए तो समझ लो काम पक्का है। One mole of A reacts with one mole of B gives one mole of C. One mole of A one mole of B से रिएक्शन कर रहा है, वन मोल ऑफ सी बना रहा है। इस रिएक्शन को देख के यही क्लियर हो रहा है कि ए का ए मोल, बी का वन मोल रिएक्ट करेंगे आपस में तो सी बना, सी का एक मोल बनाएंगे। क्लियर है? ठीक है, ऐसे कर सकते हैं, है ना, ऐसे लिख सकते हैं one mole of A plus one mole of B, ये रिएक्ट करके क्या बना रहे हैं, वन मोल ऑफ सी, ये बना रहे हैं। अगर मैं आपसे क्वेश्चन रेज करूं कि जैसे मान लीजिए हमने इस रिएक्शन को कराया और फोर मोल ऑफ ए लिया और इसका सिक्स मोल लिया, किसका, बी का, बी का हमने सिक्स मोल लिया, ए का फोर मोल लिया। अब आप बताओ सी का कितना मोल बनेगा। क्लियर? बहुत सिंपल सी बात है। अब देखो इसको कैसे रिलेट करोगे आप, ये समझ गए तो काम पक्का है। बहुत सिंपल है। देखो one mole of A one mole of B से रिएक्शन करके वन मोल ऑफ सी बना रहा है। इसका मतलब four mole of A, four mole of A is this, four mole of A किससे रिएक्ट करेगा, कितने से, फोर मोल ऑफ बी से। बहुत अच्छे, फोर मोल ऑफ बी से रिएक्ट करके कितना बना देगा, फोर मोल ऑफ सी। नहीं, बहुत सिंपल है। One mole of A one mole of B react करके वन मोल ऑफ सी बना रहे हैं, तो four mole of A four mole of B से रिएक्ट करके फोर मोल ऑफ सी बना देगा। तो प्रोडक्ट कितना बनेगा, प्रोडक्ट का अमाउंट क्या हो जाएगा, फोर मोल, और लिमिटिंग रिएजेंट कौन हो जाएगा, लिमिटिंग रिएजेंट ए हो जाएगा। A will be the limiting reagent. और Excess Reagent कौन हो गया, बी। कितना Excess Reagent का अमाउंट कितना हो जाएगा बी का, देखो सिक्स मो six minus four, two mole excess हो जाएगा इसका, जो अनरिएक्टेड हो गए, जो रिएक्ट नहीं करेंगे बचे रहेंगे रिएक्शन में। क्लियर हो गया, बहुत सिंपल है। फोर मोल, फोर मोल, इस, इस स्टोइकियोमेट्री से पता चलेगा कि रिएक्शन कैसे रिएक्ट कर रहा है। Is this, तो four mole of A react किया बी से, बी के फोर मोल से सी का फोर मोल बन गया, बहुत सिंपल है। ओके, तो ए जो है वो कम है, देखो फोर ही मोल है, ये सिक्स मोल है, और one is to one ratio में ये रिक्वायर्ड है रिएक्शन के लिए, तो फोर मोल ये ए जल्दी कंज्यूम हो जाएगा, बी बचा रह जाएगा। तो ए जो है, A will be limiting reagent, देखो L R A limiting reagent A होगा, और प्रोडक्ट कितना बन जाएगा फोर मोल, Excess Reagent कौन हो जाएगा बी, और कितना बचा रह जाएगा टू मोल। ठीक, बहुत सिंपल। ओके, अब एक जनरल इक्वेशन लेकर के, ये तो बहुत सिंपल सी बात थी कंसेप्ट को समझने के लिए। अब हम लोग एक जनरल इक्वेशन लेकर के, जिसमें कोफिशिएंट, जो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है, ये हमेशा याद रखिएगा बच्चों, हम लोग यहाँ एस सी लिखेंगे, स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट, थोड़ा शॉर्ट में लिखेंगे क्योंकि ये स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट बड़ा लग रहा है, एस सी लिख लेंगे। तो अगर वहाँ पर वन रेशियो वन में नहीं है स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट, थोड़ा वेरी कर रहा है, अलग अलग टाइप के रिएक्शन आ रहे हैं, अलग अलग इक्वेशन आ रहे हैं, तो एक कॉमन डिस्कशन करते हैं कि कैसे अगर किसी भी तरीके से क्वेश्चन आ जाए तो हम लोग सॉल्व कर लें। बड़ा इंपॉर्टेंट है, लिमिटिंग रिएजेंट पर क्वेश्चन आता है। तो यहाँ तक क्लियर है। चलिए एक जनरल इक्वेशन लेकर के इसको समझते हैं, ओके, और छोटे आस-, आसान ट्रिक के साथ समझते हैं। क्लियर?
मैं इसको मिटा रहा हूँ। एक बैलेंस कॉमन इक्वेशन लिखते हैं बच्चों। हाँ, जैसे मान लो हमारे पास A plus B capital B give rise to small C and plus small D capital D. अब देखना इसमें जो ए बी और ये स्मॉल ए बी है ना, small A small B small C small D, ये क्या है? स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट। इस रिएक्शन एक रिएक्टेंट ए का स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट ये है, बी का ये स्मॉल बी है, small A B C and D, these are stoichiometric coefficient. ये क्लियर हो गया। ये एक रिएक्शन कॉमन रिएक्शन है बच्चों, बस ध्यान से देखना है। ये एक कॉमन रिएक्शन है। इस कॉमन रिएक्शन में हम ये देखेंगे कि किस तरह से लिमिटिंग रिएजेंट को फाइंड करते हैं, बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से, ठीक है ना, क्लियर? बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से। शॉर्ट ट्रिक क्या है? शॉर्ट ट्रिक ये है कि हम सबसे पहले मोल्स निकालेंगे। मोल्स किसी भी रिएक्टेंट का moles, moles upon stoichiometric coefficient ratio, ध्यान से देखना, moles upon stoichiometric coefficient ratio निकालेंगे। जिस रिएक्टेंट का रेशियो, ये रेशियो जो है वो लोएस्ट होगा, lowest moles upon stoichiometric coefficient ratio lowest for the reactant, for the reactant that will be, that will be LR। यह हमारे पास अब ट्रिक आ गया है, हमारे सामने एक इंपॉर्टेंट ट्रिक आ चुका है। अब हम देखेंगे कि moles upon stoichiometric coefficient ratio जिस रिएक्टेंट का सबसे कम होगा वही होगा लिमिटिंग रिएजेंट। ये शॉर्ट ट्रिक है, इसको याद रखना, पॉकेट में रखिए। ओके, क्या रखेंगे? मोल्स अपॉन स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट। इसका मतलब यह है कि दोनों रिएक्टेंट का हम ये रेशियो निकालेंगे और ये देखेंगे किसका कम हो रहा है, जिसका कम होगा वही लिमिटिंग रिएजेंट होगा। सिंपल सा बहुत आसान ट्रिक है। चलो हमने मान लिया moles of, moles of A is equals to N A और moles of B N B, moles of C N C और moles of D okay N D. Capital में है, ये ए का मोल है, ये बी का है, ये सी का और डी का, ये मोल्स हो गया। और स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट हम जानते हैं। चलो इसके लिए निकालें, ए के लिए, ओके ये देखो इसके लिए तो निकालते हैं यहाँ से लिखते हैं, moles N A upon stoichiometric coefficient of A, okay, कितना हो जाएगा N A upon stoichiometric coefficient A कितना हो गया स्मॉल ए, और N B upon stoichiometric coefficient B. अब देखो अगर इन दोनों में, इन दोनों में जिसका वैल्यू कम होगा, मान लो हमारा इसका वैल्यू कम है तो इसमें एल आर क्या हो जाएगा, एल आर कौन हो जाएगा, ए, लिमिटिंग रिएजेंट। क्यों? क्योंकि moles upon stoichiometric coefficient ratio इस बी के मोल्स अपॉन, स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट इसका रेशियो ए का बी के रेशियो से कम है, इसलिए लिमिटिंग रिएजेंट कौन हो जाएगा, limiting reagent will be A, और Excess Reagent कौन हो जाएगा, बी। ये ध्यान से समझना है कि A will be limiting reagent and B will be excess reagent. Okay, ये ध्यान से समझिएगा। इसका मतलब ये हुआ बच्चों, हमको ये निकालना है moles upon stoichiometric coefficient ratio, जिस रिएक्टेंट का ये रेशियो कम होगा वही आपका लिमिटिंग रिएजेंट होगा। बस एकदम ध्यान से ये बात ध्यान में रख लेनी है। एक चीज और याद रखना है कि limiting reagent will decide the amount of product. Limiting reagent से ही प्रोडक्ट डिसाइड होगा। तो कितना सी बनेगा, कितना डी बनेगा, वो किससे डिसाइड होगा, ए से। ओके, ए से। तो क्या करेंगे, मोल्स अपॉन स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट इस रेशियो से इन दोनों को इक्वेट कर देंगे, हमारा प्रोडक्ट आ जाएगा। ठीक है, हमेशा याद रखिएगा। कैसे, देखिए अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट के लिए अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट इक्वेट करते हैं, हमेशा याद रखिएगा। कैसे इक्वेट करेंगे, ये देखिए प्रोडक्ट के लिए N A upon A is equals to N C by C, ये हो गया, और N A upon A is equals to N D upon D, ये दो फॉर्मूले आप याद रखिएगा। इसका मतलब ये हुआ बच्चों, ये ट्रिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद जरूर रखिएगा। मोल्स अपॉन स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट, इसका रेशियो जिस भी रिएक्टेंट के लिए लोएस्ट होगा, कम होगा, वही आपका लिमिटिंग रिएजेंट होगा, और लिमिटिंग रिएजेंट डिसाइड करेगा कि प्रोडक्ट क्या बनेगा, कितना बनेगा। तो उस लिमिटिंग रिएजेंट के वैल्यू से मोल्स अपॉन स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट उससे रिलेट कर देंगे। तो देखना एन ए अपॉन ए ये आपका लिमिटिंग रिएजेंट हो गया, अब उसको सी से N C upon C, okay, ये देखो ये सी कैपिटल है, है ना, और ये स्मॉल कोफिशिएंट वाला है, ये वाला सी है, और ये स्मॉल डी, ये एन डी। ठीक है, क्लियर। इस तरह से हम लोग इस पूरे लिमिटिंग रिएजेंट पर जितने भी बेस न्यूमेरिकल हैं उसको सॉल्व करेंगे, और मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे कि किस तरह से इसको सॉल्व करना है। एक बार फिर से देख लो, चलो फटाफट देख लो जल्दी से।
Moles upon stoichiometric coefficient ratio निकालेंगे रिएक्टेंट के लिए, दोनों रिएक्टेंट के लिए निकालेंगे। जिस रिएक्टेंट का मोल्स अपॉन स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट कम होगा, लोएस्ट होगा, वही लिमिटिंग रिएजेंट होगा। क्लियर? ओके। और जिसका ज़्यादा होगा वो Excess Reagent हो जाएगा। लिमिटिंग रिएजेंट से ही प्रोडक्ट को हम फाइंड करेंगे कितना अमाउंट प्रोडक्ट बन रहा है, जैसे उसको इक्वेट कर देंगे मोल्स अपॉन लिमिट, देखिए moles upon stoichiometric coefficient of A is equals to N C upon C, okay, N A upon A, N, N D by D, इसे इक्वेट करके हम अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट निकालेंगे। कैसे, एक न्यूमेरिकल से समझते हैं, ठीक है, ओके। एक न्यूमेरिकल लेते हैं बच्चों, क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन आपका है four moles of, four moles of H two reacts with, reacts with four moles of O two to produce water. Water बनाने के लिए to produce water, okay, to produce water. Find number A limiting reagent, limiting reagent कौन इसमें लिमिटिंग रिएजेंट होगा, बी Excess Reagent, इसमें Excess Reagent कौन होगा, और C amount of product, amount of water formed, कितना पानी वाटर बना है बच्चों। बस ये क्वेश्चन आपके पास है। कैसे सॉल्व करेंगे, देखो सोल्यूशन बनाते हैं। क्वेश्चन दे रहे हैं four moles of H two reacts with four moles of O two. बहुत सिंपल है, एक बैलेंस इक्वेशन लिखते हैं। सबसे पहले बैलेंस इक्वेशन लिखेंगे, H two plus O two give rise to H two O. चलो बैलेंस करते हैं, दो हाइड्रोजन तो बैलेंस है, ऑक्सीजन यहाँ वन है, टू कर देंगे, यहाँ टू कर देंगे, ठीक है। देखो दो, दो, टू टू जब फोर, टू टू जब four, two oxygen and now two oxygen, okay. ये आपका रिएक्शन बैलेंस हो गया। देखो इसका टू मोल वन मोल से रिएक्ट करके टू मोल ऑफ वाटर बना रहा है, ये स्टोइकियोमेट्री बता रही है, इस रिएक्शन की स्टोइकियोमेट्री बता रही है two mole of hydrogen reacts with one mole, अगर यहाँ कुछ नहीं है इसका मतलब वन मोल, ओके, ये वन मोल हो गया। So one mole of oxygen से रिएक्ट करके two mole of H two O बना रहे हैं, बहुत सिंपल, ठीक है। अब हमें कुछ करना नहीं है, बस ये आप ध्यान में रखिएगा। गिवन क्या है बच्चों, गिवन क्या है, बस ये ध्यान रखिए। गिवन है N H two, moles of H two कितना है four mole, moles of O two कितना है देखिए क्वेश्चन में moles of H two four, moles of O two four, okay, moles of O two four moles, okay, जो दिया है क्वेश्चन में हमने यहाँ लिख लिया, ओके। और स्टोइकियोमेट्री, या यहाँ क्वेश्चन से देखो, स्टोइकियोमेट्री ऑफ एच टू कितना है two, stoichiometry of, stoichiometric coefficient of O two कितना है वन, ओके, और stoichiometry coefficient of H two O कितना है टू। बस हमने जो कंसेप्ट आपको बताया है बच्चों उसको लगा दो, कुछ नहीं करना है। क्या लगा दें, moles, moles upon stoichiometric coefficient, इसका मोल्स कितना है देखिए फोर, ऐसे लगाते हैं मोल्स अपॉन स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट, ये फॉर्मूला लगा दीजिए। देखते हैं इन दोनों रिएक्टेंट में से किसका कम होता है। तो एच टू का मोल्स कितना दिया है फोर अपॉन स्टोइकियोमेट्रिक कितना है टू, और ये कितना आ गया, ये आ गया आपका टू। और ऑक्सीजन के लिए निकालते हैं, ये फॉर, फॉर एच टू हो गया, ठीक है, और फॉर ओ टू निकाल लो आप, कितना है, मोल्स दिया हुआ है फोर अपॉन स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट कितना है वन, तो ये वैल्यू कितनी आ गई फोर। कौन सी वैल्यू कम है, this one is two is less than, two is less than four, okay, two is less than four. देखो ये फोर ज़्यादा है, ये टू कम है, तो two is less than four, इसका मतलब ये है ये किसके लिए टू है, हाइड्रोजन के लिए। तो लिमिटिंग रिएजेंट कौन हो गया, limiting reagent will be O two. पहला आंसर हो गया बच्चों, limiting reagent will be H two. बहुत सिंपल है, देखो moles upon, moles upon stoichiometric coefficient hydrogen के लिए दो आ रहा है, और मोल्स अपॉन स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट ये ऑक्सीजन के लिए फोर आ रहा है, तो हाइड्रोजन के लिए कम आ रहा है, इसका मतलब hydrogen will be limiting reagent. Okay, so H two will be the limiting reagent, और बी Excess Reagent कौन हो जाएगा, ऑक्सीजन। बहुत सिंपल। अब देखो amount of product C, water कैसे बना, वाटर कितना बना, अमाउंट ऑफ वाटर कैसे निकालेंगे, अमाउंट ऑफ एच टू ओ कितना होगा ये हमको निकालना है। तो सिंपल क्या, हमने आपको बताया था कि लिमिटिंग रिएजेंट से हम इक्वेट करेंगे प्रोडक्ट को। तो लिमिटिंग रिएजेंट का that is, uh, moles of H two upon stoichiometric coefficient of H two is equals to moles of H two O upon stoichiometric coefficient of H two O. ये देखो, तो मोल्स ऑफ एच टू कितना है, moles of H two, four upon stoichiometric coefficient of H two कितना है टू, देखो यहाँ पर two, so two is equals to N H two कितना है हमको नहीं पता, हम फाइंड कर लेंगे। ओके, एन एच टू ओ और इसका कोफिशिएंट कितना है टू, देखो टू टू से cancel out, N H two O is equals to N H two O कितना हो गया Four moles, four moles of water बनेगा। कितना बनेगा? Four moles of water. लेकिन क्या है बच्चों, इसको आपको निकालना है ग्राम में, मोल्स में नहीं, अमाउंट पूछा है ग्राम में। तो क्या सिंपल फॉर्मूला लगा देते हैं विनोद, क्या moles is equals to, moles is equals to mass upon molar mass, mass upon molar mass, बहुत simple, mass upon molar mass. तो इससे हमको मास निकल जाएगा, mass is equals to moles into molar mass. बहुत अच्छे। तो मोल्स कितना है फोर, और मोलर मास हाइड्रोजन का कितना हो, एच टू ओ का, molar mass of H two O ना, एच टू ओ का मोलर मास कैसे निकालेंगे, एच टू ओ, हाइड्रोजन का atomic mass one into two plus oxygen का atomic mass sixteen, so two plus sixteen is equals to eighteen, molar mass eighteen, multiply कर देंगे, एटीन फोर जा सेवेंटी टू, सेवेंटी टू ग्राम, ये आंसर हो गया। ओके क्लियर। ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। चलो ये थोड़ा इजी हो गया नहीं, तो एक न्यूमेरिकल और लेते हैं, उसको सॉल्व करते हैं, क्लियर हो जाएगा कंसेप्ट। ओके, एक क्वेश्चन और लेते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, आपको बहुत इजी रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू है, one gram of H two, लिखना one gram of H two, okay, one gram of H two reacts with one gram of C L two to produce, to form product, okay, to form product, product बनाने के लिए हमने ये रिएक्शन कराया। One gram of H two reacts with one gram of C L two, chlorine के एक ग्राम से रिएक्शन किया। Find, question is that, find limiting reagent, find limiting reagent and amount of product, amount of product formed, कितना प्रोडक्ट बना ये निकालना है आपको, ठीक है, बहुत सिंपल सा। सो कैसे सोल्यूशन बनाएंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, एक बैलेंस इक्वेशन लिखेंगे। चलो बैलेंस इक्वेशन लिखते हैं, H two plus C L two give rise to H C L, okay, तो बैलेंस करेंगे, इधर देखो टू लगा दिया, बैलेंस हो गया।
ठीक है, बैलेंस हो गया। अब बैलेंस होने के बाद देखेंगे, देखो सिंपल सा स्टोइकियोमेट्री क्या है इस रिएक्शन का कि इसका वन मोल, देखना one mole of, one mole of H two, one mole of C L two से रिएक्शन करके two mole of H C L बना दे रहा है, बस ये ध्यान में रखना है। ठीक है, अब हम चलते हैं दिया क्या है, one gram of H two and one gram of C L two, gram में दिया है। चलो तो पहले मोल्स निकाल लेते हैं, सिंपल सा क्या निकाल लें, मोल्स एन एच टू कितना हो जाएगा, कैसे निकालते हैं moles of H two, given mass, बोलो भाई, given mass upon molar mass, ये फॉर्मूला आपके पास है ना, इसका आप देख सकते हैं। वैसे और ज़्यादा समझना हो मोल्स कैसे निकालते हैं तो हमारा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, वहाँ पर मोल कंसेप्ट में पूरा डिटेल मैंने समझाया है कि किस तरह से मोल्स को निकालने हैं बहुत ईजी तरीके से, तो वहाँ आप जा कर के देख सकते हैं, समझ सकते हैं। Given mass upon molar mass, so N H two is equal to given mass कितना है वन ग्राम, मोलर मास कितना होगा हाइड्रोजन का टू, तो ये हो गया बच्चों एन एच टू। चलो एन सी एल टू निकाल लेते हैं। एन सी एल टू कैसे निकालेंगे, गिवन मास, इनका भी given mass upon molar mass, बहुत सिंपल। ठीक है, गिवन मास कितना है वन अपॉन मोलर मास, देखना क्लोरीन, क्लोरीन का एटॉमिक मास कितना होता है thirty five point five multiply by two, ये हो गया सेवेंटी वन, ये seventy one. N C L two, N C L two one upon one upon seventy one और एन एच टू आ गया आपका हाइड्रोजन के लिए इतना। ठीक है, तो बहुत सिंपल अपना कंसेप्ट लगाते हैं जो हम लोग पहले सीखते आए हैं। कौन सा कंसेप्ट लगाएंगे, moles upon stoichiometric coefficient, moles upon stoichiometric coefficient, और इसका भी निकाल लेते हैं मोल्स हाइड्रोजन एच सी एल के लिए। चलो एन वो तो क्वेश्चन में निकलेगा, क्वेश्चन में निकालेंगे हम लोग। ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन देखते हैं, गिवन मास ये वन अपॉन, अब देखो हम निकालेंगे N H two upon stoichiometric coefficient of H two, ठीक है, और N C L two upon stoichiometric coefficient of C L two. चलो दोनों रखते हैं बच्चों। हाँ, एन एच टू कितना है one by two upon stoichiometric coefficient कितना है वन, तो ये क्या हो गया वन बाई टू, बहुत सिंपल। और इसका निकालते हैं one upon seventy one, stoichiometric coefficient कितना है वन, तो ये हो गया वन अपॉन सेवेंटी वन। देखना किसका कम है, किसका कम है, ये इससे ज़्यादा है, इसका वैल्यू कम है, इसका मतलब लिमिटिंग रिएजेंट कौन हो जाएगा, limiting reagent will be chlorine, limiting reagent will be chlorine. Chlorine limiting reagent हो गया, क्यों, क्योंकि इसका मोल्स अपॉन स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कम है वन अपॉन सेवेंटी वन, और ये वन अपॉन टू, ये पॉइंट फाइव है, ये बहुत छोटा है, इसका मतलब लिमिटिंग रिएजेंट हो गया आपका सी एल टू, और Excess Reagent कौन हो जाएगा, एच टू। बहुत simple. Okay, this will be the limiting reagent. अब चिल्ड्रन ये, अ, फाइंड करना हमको कि कितना अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। तो अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट निकालने के लिए क्या करते हैं, लिमिटिंग रिएजेंट से उसको इक्वेट कर देते हैं। किसको, इसको। तो लिमिटिंग रिएजेंट क्या है हमारे पास, देखना ये है N C L two upon stoichiometric coefficient of C L two is equals to, equate करेंगे एच सी एल से, N H C L upon stoichiometric coefficient of H C L. Okay, so N C L two कितना है, number of moles of C L two, see here one upon seventy one, one upon seventy one upon stoichiometric coefficient C L two का one is equals to N H C L, हमको फाइंड करना है moles of H C L and stoichiometric coefficient कितना है टू, ये देखिए। सो ये वन अपॉन सेवेंटी वन हो जाएगा और N H C L upon two, तो एन एच सी एल कितना हो जाएगा बच्चों, N H C L, N H C L is equal to two upon seventy one. इतना मोल्स, ये इतने मोल्स हो गए बच्चों, इतने मोल्स एच सी एल के। अब हमको निकालना क्या, amount of product, it means इसका मास निकालना है, ठीक है ना। मास कैसे निकालेंगे, बहुत सिंपल है, हमारे पास क्या फॉर्मूला है, moles is equals to, moles is equal to mass upon molar mass. Very good, molar mass. So mass is equals to moles into molar mass. Okay, moles into molar mass. Moles कितना है, two upon seventy one into molar mass. H C L का मोलर मास कैसे निकालेंगे, देखिए एच सी एल हाइड्रोजन का एटॉमिक मास वन प्लस क्लोरीन का thirty five point five, ये हो गया thirty six point five into thirty six point five. इसको अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आ जाएगा, हम्म, seventy three, seventy three upon seventy one gram. This is the answer. ये है आंसर बच्चों, सेवेंटी थ्री अपॉन सेवेंटी वन। ये हो गया mass of, mass of H C L. Okay, इतना मास जो है प्रोडक्ट बनेगा। क्लियर, ऑलराइट, ओके। एक और न्यूमेरिकल लेते हैं, वहाँ हम समझेंगे कि अभी तक हमने समझा है कि किस तरह से मास ऑफ प्रोडक्ट निकालते हैं, एक्सेस ऑफ रिएजेंट निकालते हैं और लिमिटिंग रिएजेंट निकालते हैं। यहाँ पर हम चेक करेंगे दूसरे न्यूमेरिकल में, एक और न्यूमेरिकल में, कि किस तरह से हम किसी एक्सेस रिएजेंट का अमाउंट निकाल सकते हैं, कितना बचा हुआ अमाउंट उस रिएक्शन में है, उसको देखते हैं एक न्यूमेरिकल के थ्रू। ओके, One gram of one gram of Mg is burn is burn in a closed vessel, in a closed vessel which contain, which contain 0.5 gram of oxygen. Okay, find number 1, which reactant is limiting reagent, B, which reactant is excess reagent, C. Okay, C, uh, amount of, amount जो एक्सेस रिएजेंट है वो कितना बचा है, अमाउंट और mass of, mass of excess reagent remaining, कितना ये बचा हुआ है उसको निकालो आप। ठीक है, कैसे निकालेंगे, एक क्वेश्चन चाहे तो और भी जोड़ सकते हैं कि कितना इसमें प्रोडक्ट बनेगा, कितना प्रोडक्ट बना वो भी आप लिख सकते हो, लेकिन कोई नहीं है, वो तो निकालते आए हो। चलो सोल्यूशन बनाते हैं, एक क्वेश्चन और लिख सकते हैं amount of product form. Okay, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है, सिंपल सा एक इसका पहले बैलेंस इक्वेशन लिखते हैं बच्चों। कैसे लिखेंगे बैलेंस इक्वेशन? एम जी को बर्न करते हैं ऑक्सीजन के प्रेजेंस में तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है, M G O. Okay, oxygen 2 है यहाँ पर, बैलेंस कर देंगे 2 और इधर टू एम जी, बैलेंस हो गया। नहीं, हाँ सिंपल, देखिए बस बैलेंस हो गया। अब क्या करेंगे अपन, सिंपल सा इसका 1 ग्राम दिया हुआ है तो इसका मोल्स निकालते हैं, है ना। यहाँ देखिए एन एम जी कितना हो जाएगा, given mass, mass upon molar mass, यही तो होता है, mass upon molar mass. Mass कितना है 1 ग्राम, मोलर मास कितना होगा मैग्नीशियम का, देखिए मैग्नीशियम का मोलर मास बोलिए 24, इतना, इतना मोल्स आ गए किसके, एम जी के। चलो एन ओ टू का निकालते हैं, ऑक्सीजन का given mass 0.5 upon molar mass 32, इतने मोल्स आ गए। ठीक है, ये किसका मोल्स हो गया, ओ टू का। चलो अब हम क्या लिखेंगे, आ, moles upon, moles upon stoichiometric coefficient. चलो निकालते हैं इधर, Moles N N M G upon stoichiometric coefficient of M G और फिर N O two upon stoichiometric coefficient of O two. इन दोनों को हम टैली करते हैं, देखते हैं किसका वैल्यू कम आता है। जिसका वैल्यू कम हो जाएगा वही लिमिटिंग रिएजेंट हो जाएगा। एन एम जी कितना है, one upon twenty four. Stoichiometric coefficient कितना है एम जी के लिए, टू। चलो भाई इधर आ जाते हैं। एन ओ टू कितना है, zero point five upon thirty two और स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट कितना है, वन। ओके, तो ये हो गया वन अपॉन फोर्टी एट और ये zero point five upon thirty two. कौन वैल्यू कम है कौन ज़्यादा है बताओ ज़रा, कौन वैल्यू कम है कौन ज़्यादा है। ये वैल्यू कम है, देखो ये वैल्यू कम है, यहाँ पॉइंट फाइव है, थर्टी टू है और ये वन अपॉन फोर्टी एट है। इसका मतलब this one, this is greater than this. ये वैल्यू कम हो गई किसके लिए, ऑक्सीजन के लिए। इसका मतलब लिमिटिंग रिएजेंट, पहला आंसर लिमिटिंग रिएजेंट कौन होगा, O two. Oxygen will be the limiting reagent. Okay, clear हो गया बच्चों, ठीक है। Oxygen will be the limiting reagent और बी Excess रिएजेंट कौन हो जाएगा, Excess रिएजेंट वो हो जाएगा आपका M G. M G will be excess reagent. अब हमें फाइंड ये करना है चिल्ड्रन कि एक्सेस रिएजेंट में कितना इसका अमाउंट बच रहा है, किसका, ई आर का, that is M G का। एम जी में कितना रिएक्ट कर दिया, कितना बच रहा है। तो बहुत सिंपल है बच्चों, देखो बहुत सिंपल है। आपके पास हमने आपको बताया कि जो यहाँ देखते हैं इस क्वेश्चन में देखो अवेलेबल मैग्नीशियम कितना है, सी पार्ट कर रहे हैं हम लोग, total, total moles of total available Mg, कितना एमजी है, अवेलेबल एमजी कितना है, देखना इतना मोल्स है, गिवन मास वन ग्राम है, वन अपॉन ट्वेंटी फोर है ना, नहीं हाँ वन अपॉन ट्वेंटी फोर ये है, इतना मोल्स हमारे पास अवेलेबल है, तो available one upon twenty four. Okay, कितना कंज्यूम हुआ, कंज्यूम्ड मैग्नीशियम, कंज्यूम्ड एमजी कितना कंज्यूम हुआ, जरा इसको देखो। अब आप रिएक्शन को देखो, इस रिएक्शन को देखो, यहाँ कितना है वन मोल और यहाँ कितना है टू मोल। इसका मतलब क्या है, twice, twice of oxygen, oxygen का दोगुना मोल यहाँ खर्च हो रहा है मैग्नीशियम, इसका वन मोल है तो इसका टू मोल चाहिए, तो हम क्या कह सकते हैं, twice of, twice of O two. Consumed M G कितना हो गया, twice of O two. O two का कितना मोल है देखना यहाँ, O two का टोटल मोल कितना है, दिस वन इज, यही तो है, बोलिए, इसका ट्वाइस कर देंगे, two into zero point five upon thirty two, ये कितना हो गया वन अपॉन थर्टी टू, नहीं हाँ, इतना मोल्स कितना खर्च हुआ, कौन, एम जी, तो रिमेनिंग कितना हुआ, तो लिख दें यहाँ पर remaining M G, remaining M G कितना मोल्स हो जाएगा, टोटल में से ही इतना खर्च हुआ माइनस कर देंगे, one upon twenty four minus one by thirty two. चलो इसको सॉल्व करो, सॉल्व करो, एलसीएम लेते हैं, ट्वेंटी फोर और थर्टी टू का कितना आएगा, ट्वेंटी फोर थर्टी टू, ओके कितना कर दें, हाँ नहीं अगर दो से करेंगे ऐसे ही आएगा समथिंग, देखो कितना आ जाएगा लगभग नाइन्टी सिक्स, ऐसे ही आ जाएगा। चलो ऐसे कर लेते हैं, ये हो गया आपका नाइन्टी सिक्स, ठीक है नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। आ, इसको हम करें तो कितना आएगा, फोर टाइम्स, देखो फोर टाइम्स, फोर माइनस ये थ्री टाइम्स थ्री, कितना आ गया one by ninety six moles. इतना अमाउंट क्या हो जाएगा, रिमेनिंग रहेगा, बचा हुआ, ठीक है, इतना बचा बच गया, ये आंसर हो गया। अगर इसको हम अमाउंट में कन्वर्ट कर दें मास में, तो कैसे कन्वर्ट करेंगे, बहुत सिंपल, क्या है, मोल्स इज इक्वल्स टू, देखिए moles is equals to mass upon molar mass, molar mass, mass moles कितना है, अच्छा मास निकालना है, ऐसे mass is equals to moles और into molar mass, M M, moles कितना है वन अपॉन नाइन्टी सिक्स, और मोलर मास कितना हो जाएगा, मोलर मास किसका, मैग्नीशियम का, कितना हो जाएगा मोलर मास, बोलिए ट्वेंटी फोर। इसको कैंसिल आउट करेंगे कितना आएगा, फोर टाइम्स, देखिए ये फोर हो गया, तो ये आ गया आपका one upon four, that is how much, zero point two five gram. ये बच्चों आंसर आ गया, इतना ग्राम बच जाएगा, ओके, इतना ग्राम रिमेनिंग रहेगा, बच जाएगा। ऐसे बहुत सारे न्यूमेरिकल आपको मिलेंगे एग्जाम में सॉल्व करने के लिए, लिमिटिंग रिएजेंट के लिए। फौरन आप क्या करिएगा, moles upon, moles, moles upon stoichiometric coefficient, ये रेशियो निकाल लीजिएगा तुरंत, ये रेशियो निकाल लीजिएगा, ये रेशियो निकाल करके ये देखिएगा किसका कम वैल्यू आ रहा है, वही आपका लिमिटिंग रिएजेंट हो जाएगा। और इस तरह से आसानी से आप क्वेश्चन कोई भी आए सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you, thank you so much.